सलमान खान कहती है, मैं एक बार कमिटमेंट कर लेता हूं तो अपने आप का भी नहीं सुनता। हाँ, Pat Cummins का भी यही कहानी है। Pat Cummins एक बार जो कह देते हैं उसे बदलाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। Pat Cummins ने उस सनराइज हैदराबाद को संभाला जो टैलेंटेड होने के बावजूद लगातार फ्लॉप हो रहे थे, लेकिन Pat Cummins की आने के साथ ही आतिशबाजी शुरू हो गई और Pat Cummins आए और उन्होंने कहा कि इस साल हम फाइनल खेल रही है और आतिशबाजी शुरू हो गई। और इसका असर है, देखिए सनराइज हैदराबाद इस समय टॉप टू पर आ गई। सनराइज हैदराबाद ने 215 रन 19.1 ओवर में शेष की और दूसरा नंबर पे आ गए। और प्लेऑफ से पहले सनराइज हैदराबाद ने एक बड़ा स्टेटमेंट दे दिया कि जो हमसे भिड़ेगा उसे संभाल के रहना पड़ेगा। सनराइज हैदराबाद फिलहाल नंबर दो पर है, आरआर इस समय नंबर तीन पर पहुंच गए हैं। हालांकि दुआ तो आरसीबी वाले भी कर रही होंगे कि सनराइज हैदराबाद के साथ मुकाबला ना हो। सनराइज हैदराबाद एक टीम नहीं है, सनराइज हैदराबाद तो एक तूफान है। सनराइज हैदराबाद की आंधी जब आती है तो सब कुछ खत्म कर देता है। जिस टीम के भी खिलाफ सनराइज हैदराबाद खेलते हैं वो तबाही मचाते हैं, लेकिन ये तबाही 2024 में शुरू हुई है क्योंकि 2023 में ये टीम दसवीं पायदान पर था, लेकिन फिलहाल 2024 में सनराइज हैदराबाद की एक मैच बारिश की वजह से रद्द हुआ था। इसके बावजूद आठ मैच जीतकर 17 पॉइंट लेकर सनराइज हैदराबाद नंबर दो पर है। ऑरेंज आर्मी जो है उन्होंने जलवा जलाल की है और Pat Cummins का पहला टी ट्वेंटी टूर्नामेंट जो है वो कमाल की रहे हैं। हाँ, Pat Cummins अपना देश के लिए भी टी ट्वेंटी मैच नहीं खेलते हैं, लेकिन यहाँ पर आईपीएल में आके Pat Cummins ने कमाल कर दिया, धमाल कर दिया, धोती फाड़ के रुमाल कर दिया। सनराइज हैदराबाद ने छह मैच अपना होम ग्राउंड में जीते हैं और उसकी बाद क्या जबरदस्त तरीके से वापसी की है। सबसे बड़ी बात यह है कि सनराइज हैदराबाद को एक बार आरसीबी ने हरा दिया था, इसीलिए आरसीबी की विश्वास जरूर होगा कि अगले बार हम फिर से सनराइज हैदराबाद को हरा देंगे। आरसीबी ये सोच रही है एक बार अगर पटक दिया तो हो सकता है दूसरी बार भी हम पटक दे, लेकिन सनराइज हैदराबाद गजब की टीम है, गजब की टीम है भाई, गजब की खिलाड़ी इनके पास है। आप शुरुआत अभिषेक शर्मा और ट्रेविस हेड के साथ कीजिए, दोनों ही ताबड़तोड़ बल्लेबाज है। इसके बाद राहुल त्रिपाठी या फिर मार्करम को लाइए, ये दोनों भी धुआंधार बल्लेबाजी करते हैं। या फिर क्लासन, भुवनेश्वर, Pat Cummins, किसका नाम आप लेंगे, सब धुआंधार खेल खेल रही है। नटराजन, मार्कंडे को आप मत भूलिए। जितने भी खिलाड़ी इस टीम के पास है सब कमाल के हैं। हर मैच में एक खिलाड़ी जिम्मेदारी लेते हैं। इस मैच में अभिषेक शर्मा ने जिम्मेदारी ली, अट्ठाईस गेम में 67 रन ठोक दिए।
विराट कोहली छक्के के मामले में अभिषेक शर्मा से आगे निकल गए थे, लेकिन उन्होंने कहा रुकिए जरा, सब्र कीजिए, हम अभी भी जिंदा है। उन्होंने इस मैच में छह छक्के लगा दी और विराट कोहली से आगे निकल गई। मैं तो कहता हूं जायसवाल की जगह अभिषेक शर्मा को विश्व कप ले जाइए। अब इस समय अभिषेक शर्मा 2024 की आईपीएल में सबसे ज्यादा छक्का लगाने वाला खिलाड़ी है। 23 साल का एक भारतीय लड़का एक आंधी तूफान बनकर 2024 की आईपीएल में आए। 13 मैच में 464 रन, अभिषेक शर्मा का स्ट्राइक रेट है 209 का और 40 का एवरेज है। और सबसे शानदार चीज, इस लड़के ने 41 सिक्सेस मारी है इस आईपीएल में, 35 चौके और 3 अर्धशतक। अगर आप एक लेफ्ट हैंड ओपनर बल्लेबाज है और 200 के ऊपर स्ट्राइक रेट है, आपकी एवरेज है 40, तो आप डिजर्व करते हैं टीम इंडिया में, डिजर्व करते हैं विश्व कप में। मैं पहले भी कई वीडियो में कह चुका हूं कि अभिषेक शर्मा को टी ट्वेंटी विश्व कप में ट्राई करना चाहिए था, क्योंकि वो सामने वाली टीम को भयभीत कर देता है और जब चल पड़ते हैं तो सिंगल हैंडेड ही मैच जिता देता है। सनराइज हैदराबाद दूसरा टीम बन गई है आरसीबी के बाद, जिन्होंने एक ही साल में 150 से ज्यादा छक्के मारे हैं। पंजाब ने इस मैच में अच्छी कोशिश की, लेकिन काफी नहीं था। अदरक ने अच्छी कोशिश की, उन्होंने 27 पर 46 मारे थे। पॉप सिमरन सिंह ने 45 पर 71 मारे थे। रायली रूसू 24 में 29 थे। आज कप्तान जितेश शर्मा को बनाया गया था, उन्होंने 15 में 32 मारे थे। पंजाब की टीम में आज काफी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी नहीं थी, फिर भी 20 ओवर की समाप्ति के बाद पंजाब ने 214 रन बना लिए थे। लेकिन पंजाब की सबसे बड़ी परेशानी यह है कि एक ही सीजन में 3 कप्तान हो गए, शिखर धवन, सैम करन, अब जितेश शर्मा। लेकिन सनराइज हैदराबाद ने बड़ी आसानी से पंजाब की चारों खाने चित कर दिए। इस मैच में पंजाब की टीम के लिए पाने के लिए ना कुछ था, ना खोने के लिए कुछ था, लेकिन सनराइज हैदराबाद के लिए इस मैच में पाने के लिए बहुत कुछ था और बहुत कुछ पाया भी। ओवरऑल सनराइज हैदराबाद एक बवाल टीम है, लेकिन 2024 की आईपीएल के जो आने वाला मैच है वो जोरदार मैच आपको देखने को मिलेगा, जो आईपीएल के इतिहास में सबसे बड़े-बड़े मैच होंगे। लेकिन सनराइज हैदराबाद से देखना यह है कि डरता कौन है, क्योंकि सनराइज हैदराबाद खौफ का दूसरा नाम है। जिस दिन सनराइज हैदराबाद चलती है उस दिन तबाही आना पक्की है। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।